विल्कम टू माई YouTube चैनल Ultimate Technology आज हम देखने वाले कि Kotlin में किस तरह सब array declaration करते हैं उसके बाद array के value आप initialize करते हो dynamic array किस तरह से रिक्ले करते हो उसके बाद उससे value किस तरह से retry करते हो array से तो यह सारी चीज़े आप देखेंगे तो सबसे पहले आप देखते हैं कि array declaration होता है कैसे है ठीक है तो सब कुछ देखने के लिए बने रही है मेरे साथ on ultimate यूटूब ultimate technology channel on YouTube तो सबसे पहले देखते हैं var मैं एक variable declare कर रहा हूं name नाम से name equal to अभी मुझे simple array declare करना है name नाम का जिसमें मैं मेरे friends के नाम लिखने वाला हूं तो मुझे यहाँ पर एक function चाहिए जिससे आप बोलोगे array off तो यह मुझे बताएगा कि array of okay तो में हापे ले ले नाओ मेरे friends के नाम इसा कि विजय ज्वे निलेश इसको विडवल कोड में चाहिए यह mail hp okay next place है comma राहूल ओके तो यह एक simple declaration है array का तो देखा आपने यह बहुत ही is equal to array of मैं जस number declaration कर रहा हूँ तो 1,2,3,4,5 तो यह हो गया integer array okay आप mix type array भी ले सकते हो जैसा कि for example मैं हाप यह आप यह वार ले रहा हूँ var mix is equal to array of अभी मैं declare कर रहा हूँ कि मैं लोग की हाप मैं लिया विजय राहूल ओके कॉमा 1,2 ओके देन 2.5,2.3 तो यह हो गया आपका mix type of array ओके देखा आपने की array के अंदर आप जो है कुछ न कुछ value ले सकते हो अभी मालनों की मुझे अभी declaration हो गया मेरा सब कुछ अब मुझे इसे print कराना है तो print कराने के लिए भी आपके पास बहुत सारे options होते हैं कि आप for loop यूज़ करके कर सकते हो या फिर dollar sign यूज़ करके कर सकते हो आप तो देखते हैं दोनों भी किस तरह से करना है अपने को तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ आपको simple मैं dollar sign लेके बताता हूँ print ln और यहां पर मैं message दे रहा हूँ name of my friends just a minute friends okay तो यह मेरे name of friends चाहिए मुझे तो इसके अंदर मैं यह को लन और अब मैं दे रहा हूँ यहां पर dollar sign और curly bracket open अभी मैं यहां पर print करूँगा name जो मेरा name है name और उसकी index number दूँगा मैं index number दूँगा है यहां पर मैं माण लो name का zero number देता हूँ zero means what क्या print होना चाहिए विजय है चलो देखते हैं से मैं ऐसे run करता हूँ right click run program okay तो यह आगे है मेरा name of my friend विजय है okay तो देखा आपने dollar sign से आप directly print element में index value से आप print कर सकते हो next मैं इसको change करता हूँ महलो इसको मैं अगर change किया one तो यह print करेगा निलेश okay फिर से एक बार देखा आपने यह निलेश आगे है मेरा तो यह बहुत ही simple है किस तरह से आप access कर सकते हो अभी next देखते है for loop से कि for loop से आप किस तरह से access कर पाऊगे उससे ठीक है तो यह तो directly आप name से आप directly access कर रहे हो अब मैं चाहता हूँ कि यह जो है array declaration अब यह मुझे चाहिए कि मैं for loop use करके one by one सब को print करूँ तो मैं यहाँ पर लोकूँगा for okay for x in name name x in name इसका curly bracket दे देंगे तो किया आगया अब मैं यहाँ पर print ln x चलो इससे run करते हैं यह किस तरह से output देता हो देखेंगे देखा आपने यह भी बहुत ही simple है अब जैसे for loop x in name मतलब यह array की जितनी size रहेगी वो ले लेगा और one by one विजय निलेश राहूल इस तरह से परिंट कर रहा है okay तो देखा आपने यह बहुत ही simple होता है किस तरह से आप array declaration करते हैं और किस तरह से उसे print करते हैं मनलो कि मुझे value print करनी ही है यह mx की ठीक है तो mx की value किस तरह से print करेंगे for x in mx mxi max तो इससे में run करता हूं run तो देखा आपने इसका output आया rahul 122.3 तो यह भी बहुत ही simple है इस तरह से आप directly print कर सकते हो यहां पर आप dollar sign use कर सकते हो तो देखा आपने variable declarations किस तरह से आप array declare करते हो किस तरह से access करते हो इसके next lecture में आप देखेंगे कि किस तरह से आप dynamic array declare कर सकते हो उसकी value उसके अंदर on the run time किस तरह से दूसरा number या फिर दूसरी value insert कर सकते हो तो बनी रहिए मेरे साथ on ultimate youtube channel तो मिलते हैं next video में thank you कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो